तो यस एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। जब मैंने आपको साइंस का लेक्चर बताया है उसमें आप नोट्स याद कर रहे होंगे अच्छे से। देखिए स्टूडेंट्स, एक बात बता दूं आपको कि जो भी नोट्स मैं आपको लिखवा रहा हूं उन नोट्स को समझिए आप और अपनी लैंग्वेज में लिखने का ट्राई कीजिए। आप अपनी लैंग्वेज में भी उनको लिख सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जैसा मैं लिखवा रहा हूं वैसा का वैसा ही आप एग्जाम में लिखें, बस समझना ज़रूरी है। तो चलिए स्टूडेंट्स, ज़्यादा कोई टाइम वेस्ट नहीं करते हुए हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। पिछले लेक्चर में हमने आपसे सोप और डिटर्जेंट के बारे में बात की थी और आज हम आपसे बात करने वाले हैं मिसेल के बारे में, क्या होता है मिसेल और कैसे काम करता है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट करे स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स जान लेते हैं कि मिसेल क्या होता है। सबसे पहले तो ये समझिए कि मिसेल होता है जब आप किसी साबुन को या डिटर्जेंट को पानी में घोलते हो ना स्टूडेंट्स, तो जो झाग बनता है और झाग से जो प्रोसेस होता है उसको हम लोग बोलते हैं मिसेल। ये आप याद रख लो। क्या होता है मिसेल, देखिए, the cleansing action through soaps and detergent takes place by formation of micelle. ठीक है, जो भी क्लीनिंग एक्शन होता है, जो भी क्लींजिंग एक्शन होता है, साफ करने का जो प्रोसेस होता है सोप का और डिटर्जेंट का, वो मिसेल के बनने के कारण होता है, formation of micelle. First of all the molecule the molecules of sodium stearate. देखिए सोडियम स्टीयरेट, घबराए नहीं, सोडियम स्टीयरेट सोप होता है, जो हमने सोप पढ़ा है ना, ये वाला देखिए C seventeen H thirty five C O N A, इसी को हम सोडियम स्टीयरेट बोलते हैं। तो क्या कह रहा है, first of all the molecules of sodium stearate like soap are ionized in water. सबसे पहले जो ये सोप होता है ये पानी के अंदर आयोनाइज्ड हो जाता है। आयोनाइज का मतलब यह है कि जैसे ही आपने इसको पानी में डाला तो इसका नेगेटिव पार्ट तो अलग टूट गया और इसका पॉजिटिव पार्ट अलग टूट गया। ये दो भागों में टूट चुका है, C seventeen H thirty five C O O N A और सी ओ नेगेटिव और एन ए प्लस, ये दो पार्ट में टूट चुका है स्टूडेंट्स। अगर आपको ये याद नहीं रहता है तो इसकी जगह पर आप आर भी लिख सकते हैं, क्योंकि सी सेवनटीन मतलब बहुत लंबी चेन चले जाती है, इसलिए इसको हम लोग सिंपल आर भी लिख सकते हैं, R C O O N A, और तोड़ेंगे तो R C double O minus plus N A plus. आप इस तरह से भी तोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले तो क्या करता है, साबुन टूट जाता है और टूटने के बाद में ऐसी शेप बना लेता है। देखो आप, सांप जैसी शेप, ऐसे जिगजैग लाइन जैसी शेप, और आखिर में जाके एक मुंह जैसा कुछ।
इसमें दो पार्ट होते हैं स्टूडेंट, समझिए। जो आगे वाला पार्ट होता है, जो जिसे हम सर्कल से दर्शा रहे हैं, सर-, सर्कल से डिनोट कर रहे हैं, इसको हम कहते हैं पोलर पार्ट, ठीक है। और ये पार्ट कौन सा होता है साबुन में? सी डबल ओ माइनस, और इसे हम कहते हैं हाइड्रोफिलिक पार्ट। स्टूडेंट्स, हाइड्रोफिलिक वो होता है जो वाटर से लव करता है, मतलब वाटर से प्यार करता है, वाटर में आसानी से घुल जाता है। तो मैं लिख रहा हूं यहां पर वाटर लवर, ताकि आपको याद रहे कि सर ने बोला है वाटर लवर, मतलब ये पानी में घुल जाएगा आराम से। समझ रहे हैं स्टूडेंट? और ये वाला होता है हाइड्रोकार्बन पार्ट, जो ये होती है ना ये टेल, ये तो हो गया माउथ और ये हो गई टेल, मतलब पीछे की, इसको हम कहेंगे हाइड्रोकार्बन पार्ट are. दो पार्ट होते हैं साबुन में, R C O O minus, तो सी ओ ओ माइनस तो ये हो गया और आर हो गया ये वाला हाइड्रोकार्बन पार्ट। इसको हम कहेंगे स्टूडेंट्स हाइड्रोफोबिक पार्ट। ये जो वाटर होता है उससे लव नहीं करता, ये तो लव करता है और ये लव नहीं करता है। तो मैं बोलूंगा कि वाटर हेटर, आप वाटर हेटर बोल सकते हैं इसको, मतलब वाटर से क्या करता है ये हेट करता है, वह पानी में घुलता नहीं है, ऐसे आप याद कर सकते हैं, वाटर हेटर वाटर लवर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो क्या होता है, अब आप इसकी प्रोसेस को समझिए कि जैसे ही आप इसको पानी में डालते हैं स्टूडेंट्स, जैसे ही आप इसको पानी में डालते हैं साबुन को, तो वो ऐसी, ऐसी एक शेप बना लेगा। मैंने अभी अभी आपको बताया, जिसका आगे वाला पार्ट तो सी ओ ओ माइनस है, जिसको हम हाइड्रोफिलिक पार्ट बोलेंगे, और पीछे वाला क्या होगा, हाइड्रोकार्बन पार्ट होगा, जिसे हम हाइड्रोफोबिक पार्ट बोल देंगे। और बीच में क्या होता है स्टूडेंट्स, ये बीच में होती है इम्प्योरिटी, इम्प्योरिटी होता है, और उसके चारों तरफ इस तरह से मिसेल बन जाता है, मतलब इस तरह से शेप बन जाती है उस गंदगी को निकालने के लिए। इसी शेप को हम लोग मिसेल बोलते हैं स्टूडेंट्स। ये यहाँ पर यही लिखा हुआ है कि hydrocarbon part R is hydrophobic and polar part is hydrophilic. ये वाटर लवर है, ये वाटर हेटर है। These parts are so arranged the hydrocarbon part is towards inside. जो हाइड्रोफोबिक पार्ट है वो तो इनसाइड होता है इंप्योरिटी के, and negatively charged polar part, जो नेगेटिवली चार्ज्ड पोलर पार्ट है ये वाला टुवर्ड्स the outside, ये होता है बाहर की तरफ। It is called micelle. यही मिसेल होता है स्टूडेंट्स। तो कहीं पर आपसे पूछे what is micelle, तो आपको वहां पर ये पूरा लिखना पड़ेगा स्टूडेंट्स, क्योंकि ये क्वेश्चन छोटे में नहीं आता है, ये क्वेश्चन बड़े में आता है कि मिसेल क्या होता है, मिसेल कैसे बनता है। तो यहां तक आपको पूरा लिखना पड़ेगा ये, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम एक क्वेश्चन देखते हैं कि क्वेश्चन इस पे किस तरह से आता है स्टूडेंट्स।
क्वेश्चन इस पे आएगा कि how micelles are obtained, कि मिसेल कैसे बनते हैं, गिव मैकेनिज्म, और इसकी मैकेनिज्म भी दीजिए आप। तो मैकेनिज्म अगर आपसे पूछ ले तो आप, अब आगे का मैं आपको मैकेनिज्म बता रहा हूं कि मैकेनिज्म कैसे होती है, कैसे काम करता है मिसेल। वैसे अगर आपसे पूछे कि how micelles are obtained, तो अब तक जो हमने ये एक पेज पढ़ा है ये how micelles are obtained के ऊपर है, ये वाला पार्ट कि मिसेल कैसे बनता है। अब मिसेल की मैकेनिज्म देखते हैं कि मिसेल काम कैसे करता है स्टूडेंट्स। देखिए उससे पहले एक बात बताएंगे आपको, इसको हम मैकेनिज्म बोल सकते हैं, M E C H A N I S M, mechanism. Washing action of soap, इसको मैकेनिज्म भी बोल सकते हैं। मोस्ट ऑफ इम्प्योरिटीज, अधिकतर जो गंदगी होती है वो किसकी होती है, ऑयल की होती है, ड्रॉप की होती है, ऑयल ड्रॉप्स तेल की बूंद की, या फिर ग्रीस जो गाड़ियों में लगती है वो, एक्सेट्रा। जो क्या होती है, पानी में इनसोल्यूबल होती है, पानी में मिलती ही नहीं है। आप इनको कितना ही पानी से धो लो ये निकलती नहीं है। बट सोल्यूबल इन हाइड्रोकार्बन, लेकिन ये हाइड्रोकार्बन के अंदर क्या होती है, सोल्यूबल होती है। अब क्या होता है स्टूडेंट्स, ध्यान से समझिएगा, मैं आपको ये चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये आपका क्लोथ है, ये आपका क्लोथ है, और आपने क्या किया कि कुछ काम किया और उस काम के करते हुए आपको एक तेल का दाग लग गया। ये क्या है, ऑयल ड्रॉप है। ये ये ऑयल ड्रॉप लग गई आपके क्लोथ के। तो आप साहब ऐसे तो छोड़ नहीं सकते इसको, इसको आपको धोना पड़ेगा। तो जैसे ही आप इसको पानी में डालते हो स्टूडेंट्स, ये तो आपका क्लोथ है और ये आपकी ऑयल ड्रॉप है। तो जैसे ही आप इसको पानी में डालते हो साबुन के अंदर या डिटर्जेंट के अंदर, तो उसके जो साबुन होता है उसकी आदत क्या है, वो तो इस तरह का रिएक्शन कर लेगा, इस तरह का शेप बना लेगा आपके जो दाग है आपका उसके चारों तरफ। अभी अभी आपको समझाया था कि ऐसी रिएक्शन बन जाती है, ऐसी शेप बना लेगा स्टूडेंट्स, समझिए ध्यान से, ऐसी शेप चारों तरफ ऐसी शेप बना लेगा जिसका नेगेटिव पार्ट तो बाहर की तरफ होता है और जो पॉजिटिव पार्ट होता है मतलब हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट वो अंदर की तरफ होता है। अब स्टूडेंट्स ये जो ये क्या है, ये ऑयल की बूंद कह सकते हो, ऑयल ड्रॉप है या फिर ग्रीस है। ये पानी के अंदर तो इनसोल्यूबल है, अभी अभी लिखा हुआ है कि पानी के अंदर क्या है, ये इनसोल्यूबल है, पानी में तो मिलेगी ही नहीं। लेकिन these are soluble in hydrocarbons. ये क्या है इधर वाला पार्ट, ये हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोकार्बन है। तो ये जो बूंद की जो गंदगी होती है ना स्टूडेंट्स, ये हाइड्रोकार्बन में मिल जाती है, क्योंकि ये इसमें मिल सकती है, इसलिए इसमें क्या हो जाती है, मिल जाती है। अब ये इसमें क्या है, मिल गई, इन इसमें मिल गई, ये जुड़ गई आपस में। अब मिलने के बाद क्या होता है स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर वाटर तो है ही, पानी में भी तो मिला रखे हो ना आप, यहाँ पर क्या है, वाटर है। तो ये वाला जो पार्ट होता है ये, ये हाइड्रोफिलिक पार्ट होता है, मतलब कि वाटर लवर, तो ये पानी को अपनी तरफ खींचता है ऐसे, ऐसे खींचता है अपनी तरफ, चारों तरफ से। तो जैसे ही अपनी तरफ खींचता है तो ये सब मिलके जोर लगाते हैं, ये भी खींच रहा है, ये भी खींच रहा है, ये भी खींच रहा है, तो ये सब मिलके जोर लगाते हैं और ये जो बूंद है, ये जो इम्प्योरिटी है, ये अपनी जगह से निकल जाती है और आपका जो कपड़ा होता है वो बिल्कुल साफ हो जाता है। और ये जो हाइड्रोकार्बन होते हैं ना स्टूडेंट्स, ये आपकी गंदगी को लेके और वाटर में मिला देते हैं इस तरह से। समझ रहे हो आप? ये आपकी बूंद छूट चुकी है यहाँ पर, ये आपकी ऑयल ड्रॉप थी। समझ में आया? नहीं समझ में आया तो आप वापस से पीछे कीजिए वीडियो को, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, देखिए अब इसको लिखते हैं हम, अब समझ में आएगा आपके। In this hydrophobic hydrocarbon part attracts the grease. जो हाइड्रोफोबिक ये वाला जो पार्ट होता है ये ग्रीस यानी कि ऑयल को अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ। Hydrophilic polar part remains outside, और हाइड्रोफिलिक पोलर पार्ट जो होता है वो आउटसाइड रहता है। So micelle is formed around grease, इस कारण से जो मिसेल होता है वो चारों तरफ बन जाता है। The polar part, polar end present outside and attracts water. मैंने कहा कि पानी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है ये। एंड होल ग्रीस या फिर impurity is drawn in water, और सारी की सारी इंप्योरिटी को कहाँ ले जाता है ये, वाटर के अंदर ले जाता है। तो ये यहाँ पर हमारा खत्म होता है स्टूडेंट्स। मिसेल का जो मैकेनिज्म है कुछ नहीं है, सिंपल सी बात है। वापस से पीछे करो वीडियो को, आपके समझ में आएगा। एक बार हल्का समझा देता हूँ दोबारा। यह आपकी तेल की बूंद है, ये पानी के अंदर नहीं मिल सकती, इसलिए हमने इसमें क्या मिलाया है, सोप मिलाया है। ये सोप है। सोप क्या करता है, सोप का जो ये वाला पार्ट है, पीछे वाला हाइड्रोकार्बन पार्ट, ये इस बूंद को अपने अंदर मिला लेता है। और जैसे ही मिला लेता है, ये वाली जो हाइड्रोफिलिक पार्ट है, मतलब नेगेटिव पार्ट जो है, ये बाहर की तरफ, ये वाटर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, क्योंकि ये वाटर, वाटर लवर है ये, तो अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ। तो क्या करता है, ये जो मिल चुकी इम्प्योरिटी है इसको भी अपनी तरफ खींच लेता है ऐसे कैसे, और पानी में मिला देता है। तो इस तरह से आपकी जो बूंद है वो अलग हो जाती है। आप अपने मन से भी इसको लिखने का प्रयास कर सकते हैं, आपके समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स क्या कहना चाह रहा है कि all micelles are negatively charge. जितने भी मिसेल बनते हैं इस दुनिया में सारे के सारे क्या होते हैं, नेगेटिवली चार्ज होते हैं और इक्वली चार्ज होते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि किसी पर दो नेगेटिव चार्ज है, किसी पर तीन है, अगर सब पे एक है तो सब पे एक ही रहेगा। So these do not precipitate, इसका मतलब है कि, इसका मतलब है कि ये प्रेसिपिटेट नहीं होते हैं, नीचे की तरफ नहीं बैठते हैं, मतलब कि काम करते हैं, कहने का मतलब। When dirty cloth is taken out after cleaning action of soap then impurities come out to the water from the dirty cloth. तो इस कारण से क्या होता है, जब भी आप गंदा कपड़ा डालते हो पानी के अंदर तो मिसेल उस पर काम करता है और काम करके आपकी जो गंदगी है उसको निकाल देता है। इसलिए जब भी आप वाटर में से अपने मतलब साबुन के पानी से अपने कपड़े को निकालते हो तो वो हमेशा साफ होकर निकलता है, क्योंकि मिसेल क्या करता है कि पानी में काम करता है, प्रेसिपिटेट नहीं होता नीचे की तरफ स्टूडेंट्स।
तो यस, हमने बात करी है आज आपसे मिसेल के बारे में स्टूडेंट्स, और अब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ क्वेश्चंस के बारे में। अब तक हमने इतने सारे क्वेश्चंस भी देख लिए हैं और नोट्स भी देख लिए हैं। स्टूडेंट देखिए, ये आपके आरबीएससी की बुक है और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसमें किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। जितने भी क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ स्टूडेंट्स, ये सारे क्वेश्चन आप कर सकते हैं अगर आपने नोट्स अच्छे से पढ़े हैं तो। देखिए, the aqueous solution of base, base का जो सॉल्यूशन होता है एक्वस, वो क्या करता है, कन्वर्ट करता है रेड लिटमस को ब्लू में, और एसिड का होता है तो क्या करता है, ब्लू को रेड में कन्वर्ट करता है स्टूडेंट्स। तो ये इस तरह से है, the solution of acid and base are conductor of electricity, conduct करती है, ये मैंने आपको बता रखा है लेक्चर्स के अंदर ही। तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये खूब सारे हमारे क्वेश्चंस हैं, आप इनको नोट कर लीजिए। आपके पास बुक तो होगी, और नहीं है बुक तो आप इनको नोट करिए। देखिए आप, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप ये नोट करिए, फिर मैं आपको और नीचे का दिखाता हूँ। अब आपको दिख रहा होगा स्टूडेंट्स, ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, ये मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन आपको दिख गए। उसके बाद देखिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये वाले क्वेश्चंस। एक सेकंड, कैमरा हिल गया। ये देखिए स्टूडेंट्स, अब आपको लिखना है very short type question, twelfth, thirteen and fourteen आप लिख लीजिए। इसमें आपको लिखे हुए भी मिलेंगे कुछ सारे आंसर्स, तो आप उनको करने की कोशिश कीजिए। ये आप इसमें से ही करेंगे, जो भी नोट्स आपको लिखवाए हैं उसमें से ही। देखिए 15, 16, 17, ये आपको जो कुछ लिखा हुआ मिलेगा इसकी तरफ ध्यान मत दीजिए, आप तो सिर्फ क्वेश्चन करने पे ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स। ये मुझे पुरानी बुक अरेंज हुई थी एक स्टूडेंट से, क्योंकि अभी मैं नई बुक नहीं ला सकता, इसलिए लॉकडाउन है बाहर। तो देखिए आप, ये क्वेश्चंस हैं 34 तक, और थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन बड़ा ही आसान जो अभी अभी मैंने करवाया। देखिए how micelle are obtained, कैसे मिसेल बनते हैं, and give also mechanism. Long answer type question है, जो आज जितना भी पढ़ाया है ना पूरा का पूरा इसमें आएगा। एक बात और बता देता हूं स्टूडेंट्स कि जो क्वेश्चन आपने कर लिए हैं नोट्स के अंदर, आप उन क्वेश्चंस को नहीं करेंगे, सिर्फ वही क्वेश्चन आप करेंगे जो क्वेश्चन आपको मैंने नोट्स के अंदर नहीं करवाए हैं, ठीक है। और अगर आपको नहीं आते हैं क्वेश्चंस तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ताकि मैं आपको उनका आंसर के लिए एक वीडियो बना दूंगा, वो आप तक पहुंच जाएगी स्टूडेंट्स। तो चलिए आज के लिए इतना ही स्टूडेंट्स, और कोई भी डाउट है तो पूछ लीजिएगा कमेंट के अंदर। आपसे मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। आज के लिए ऑल द बेस्ट।